Welcome back to your channel that is Click and Benefits. Students, आज हम बात करने वाले हैं सॉइल से रिलेटेड PRACTICALS के बारे में। जी हाँ, जो सॉइल के प्रैक्टिकल हैं, क्योंकि आपके PRACTICALS अब फ़िलहाल चल ही रहे होंगे बोर्ड के PRACTICALS, तो उसमें सॉइल से रिलेट करते हुए भी PRACTICALS हैं आपके, जिसमें अगर हम बात करें सॉइल के चार प्रैक्टिकल आपके होंगे वहाँ पर, और हंड्रेड परसेंट उनमें से कोई ना कोई से दो प्रैक्टिकल तो आपको करने ही होंगे। सो हम बात करेंगे उन्हीं चारों PRACTICALS की जो सॉइल से रिलेटेड हैं। जैसे कि हमें सॉइल की PH को फाइंड करना है डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से सॉइल की, आ, उसके साथ साथ हमें WATER HOLDING CAPACITY हमें फाइंड करनी है डिफरेंट सॉइल्स की, और उसी के साथ साथ हमें MOISTURE CONTENT भी फाइंड करनी है, एंड उसके अलावा हमें TEXTURE भी फाइंड करना होता है कि किस तरीके से सॉइल का TEXTURE हम फाइंड कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम चल रहे हैं, पहला प्रैक्टिकल है हमारा जो कि है हमारा study pH of different type of soil. देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि काफ़ी अलग-अलग स्कूलों में अलग-अलग तरीके से आपको ये कराए जा सकते हैं कि PH कैसे फाइंड कर सकते हैं। नॉर्मली कुछ भी नहीं करना है आपको। अगर इजी मेथड देखें यहाँ पर तो हमें सिर्फ सॉइल लेनी है, सॉइल का एक सॉल्यूशन बना लेना है और उसमें पेपर स्ट्रिप जो आती है उनको डिप करते रहना है, एंड हमें सॉइल की जो PH है वो नॉर्मली मिल जाती है। सो अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग तरीके से यहाँ पर दिखाया जाता है कि कैसे आप सॉइल की PH निकाल सकते हैं। तो फिलहाल हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किस तरीके से PH हमने निकाली है। आ, उसके लिए हमें मटेरियल रिक्वायर्ड्स क्या-क्या है, क्या-क्या सामान हमें चाहिए। तो गार्डन सॉइल हमें चाहिए, आ, गार्डन सॉइल के साथ साथ ह्यूमस रिच सॉइल हमें चाहिए, रोड साइड सॉइल चाहिए, ड्रॉपर हमें चाहिए, फिल्टर पेपर चाहिए, रिवर साइड सॉइल चाहिए, test tubes stand with test tubes, beaker हमें चाहिए, हमें फनल चाहिए। तो ये सारे इंस्टू जो हमारे ग्लास वेयर्स हैं ये हमें यूज़ करने पड़ेंगे इस प्रैक्टिकल के दौरान। अब चलते हैं, बात करते हैं प्रोसीजर। प्रोसीजर क्या है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि फर्स्ट प्रिपेयर सॉइल सॉल्यूशन। हमें करना क्या है कि प्रिपेयर करना है सॉल्यूशन का, यानी सॉइल जो आप लेकर आए डिफरेंट डिफरेंट उनका एक सॉल्यूशन बनाना है। Take road side soil from the watch glass and dissolve it into the beaker water containing. अब यहाँ पर आप इक्वल अमाउंट में वाटर ले सकते हैं, जैसे ट्वेंटी थर्टी जो भी जितना भी आपको लेना है। तो वाटर लेने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पर इक्वल अमाउंट में जितने भी, मान लीजिए आप तीन जगह से सॉइल लेकर आए हैं, रोड साइड है, रिवर साइड है या गार्डन सॉइल है, साइड है, तो आपको इक्वल अमाउंट में जैसे ट्वेंटी फाइव ग्राम्स आपने लिए तो हंड्रेड एम एल वाटर में अगर आप मिक्स कर रहे हैं तो तीनों को एक ही तरीके से काम करना पड़ेगा आपको। सो, उसके बाद हमें क्या करना है, repeat the same process for the other sample, यानी जैसे ए के लिए क्या है सैंपल ए, ऐसे बी सी के लिए भी आपको सेम यही प्रोसेसर अपनाना है। अब हमें करना क्या है कि take a funnel, place filter paper in the, अब हमें कुछ नहीं करना है, हमें आप पता है कि फनल क्या होता है, फनल के अंदर हम फिल्टर पेपर को इंसर्ट करेंगे, उसको लगा देंगे और उसके अंदर हम जो सॉल्यूशन बनाया है, हमने मिक्स की है सॉइल, उनको हम उस फिल्टर पेपर के अंदर डाल देंगे। तो आपको पता है वो प्रेसिपिटेट हो जाएगा, यानी फिल्ट्रेट वहाँ पर निकल कर सामने आ जाएगा, नीचे की तरफ फिल्ट्रेट आ जाएगा, सो ऊपर की तरफ रिटेंटेट आ जाता है। तो फिर हमें क्या करना है, यहाँ पर टेक ए टेस्ट ट्यूब लिखा भी है यहाँ पे, road side soil solution filter था, ये तो हमने कर लिया है। उसके साथ साथ हमें क्या करना है यहाँ पर सॉइल सॉल्यूशन जो हमारा नीचे फिल्ट्रेट आया है, सो यहाँ पर उसकी टेस्टिंग करनी है, PH की टेस्टिंग करनी है। अब यू यूज़ कैसे करना है PH पेपर, क्योंकि PH पेपर भी हमारे दो तरीके के मिलेंगे आपको, ब्रॉड रेंज वाला मिलेगा आपको और नैरो रेंज वाला मिलेगा। देखो ब्रॉड रेंज और नैरो रेंज ईजी है। ब्रॉड रेंज का मतलब ये होता है कि ऐसे PH पेपर जिनकी जो, अ, ब्रॉड रेंज के बारे में बात कर रहा हूँ कि जिनकी PH जैसे एक से लेकर या ज़ीरो से लेकर फोर्टीन तक दिखा रखा है, ऐसा PH पेपर जो एक से लेकर चौदह फोर्टीन तक आपको PH बताता है, जैसे या हो सकता है टू से लेकर आपके फोर्टीन दिखाता हो वो, तो ये तो होता है ब्रॉड। ब्रॉड का मतलब जो ज़्यादा कवर करता है PH पेपर, ज़्यादा रेंजेस दिखाता है। लेकिन नैरो रेंज का मतलब ये होता है, हो सकता है कि वन टू फोर ही हो, सिर्फ वन से लेकर फोर तक ही PH दिखाता हो, या हो सकता है थ्री टू सिक्स दिखाता हो, या हो सकता है आपका फाइव टू सेवन दिखाता हो, या सेवन टू नाइन। तो ये होंगे नैरो रेंज, यानी सिर्फ कुछ दो तीन PH एक पेपर पर मिलेंगी देखने को, अलग-अलग पेपर पे अलग-अलग पीएचेस आपको देखने को मिलेंगे, तो वो नैरो रेंज होता है। सो यहाँ पर हमें क्या करना है, यूजिंग PH पेपर हमें यहाँ पर टेस्ट करना है। तो आगे देख लेते हैं कि किस तरीके से। तो ये हमारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि हमने ग्लासवेयर्स हमने यूज़ किए हैं, हमें कुछ नहीं करना है। PH पेपर बुकलेट हमारे पास यहाँ पर देखने को, अ, मिल रही है कि PH पेपर बुकलेट है। सो उसके लिए हमें करना क्या है आगे कि प्रोसीजर क्या है आगे हमें करना है, क्योंकि सॉल्यूशन हमारे तैयार है, फिल्ट्रेट हमारे पास तैयार है। तो take a PH paper booklet, वही PH paper strip from the booklet and place four strip on the tile. यानी यहाँ पर देखो करने का तरीका अलग है, कुछ भी कर सकते हैं आप, चाहे तो आप फिल्टर के अंदर वो स्ट्रिप लें और उसके अंदर इंसर्ट कर लें और उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, कलर आपके पास आ जाएगा तो उस कलर से हमें आइडेंटिफाई हो जाएंगी। दूसरा तरीका ये भी है कि फोर स्ट्रिप हमने ले ली है, हमने उसको ग्लास वेयर्स में कहीं पर इसमें रख लिया है, पेस्ट्री डिश में कहीं पर भी आप रख सकते हैं और उसके ऊपर आपने उस फिल्ट्रेट जो बना था उसकी बूंदें आप डाल सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर लिखा भी है put one two drops of the solution on the first PH strip on the tile, ऐसे ही हमें रख देनी है। Using fresh dropper, do not same procedure for the garden soil, humus rich and river side. यानी एक ही जो ड्रॉपर है बार बार नहीं यूज़ करना, अलग अलग चारों सॉइल लिए हैं, तीन सॉइल लिए, सबके लिए अलग अलग करना है आपको, ठीक है। तो रिपीट करते रहना है ऐसे ही आपको जब तक वो ड्राई ना हो, और बाद में उसका कलर हम ऑब्जर्व कर लेंगे तो हमारे पास आएगा बाद में ऑब्जर्वेशन। अब ऑब्जर्वेशन में क्या होगा, सो ऑब्जर्वेशन आप ये नोट कर सकते हैं, हो सकता है आपकी प्रैक्टिकल फाइल में कुछ अलग हो, लेकिन पी एच यही होंगी, PH यही होंगी। जैसे कि अगर मैं रोड साइड सॉइल की बात करूँ तो उसकी लगभग सेवन के नियर अबाउट PH आती है। अगर मैं ह्यूमस रिच सॉइल की बात करूँ और गार्डन सॉइल की बात करूँ तो सिक्स आती है, और अगर रिवर साइड की बात करूँ तो उसकी PH एट के करीब पहुँच जाएगी। सो ये थी, हमें PH निकालना था स्ट्रिप पेपर जो आते हैं PH के, लेकिन उसके साथ साथ अला-, अलावा कुछ केमिकल्स इंडिकेटर्स भी होते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यूनिवर्सल PH इंडिकेटर सॉल्यूशन की। सो उसके अंदर हम किस तरीके से ये चीज़ कर सकते हैं वो जान लेते हैं।
So using universal indicator solution, यहाँ पर हमें क्या करना है, देख लीजिए आप, ये यूनिवर्सल इंडिकेटर है हमारे पास, ड्रॉपर है। तो हमें क्या करना है, कुछ नहीं, बहुत ही ईजी है ये। यहाँ पर क्या करना है कि सबसे पहले using a dropper takes universal indicator, यानी चार पांच बूंदें आपको ड्रॉप्स उसकी ले लेनी है और वो जो आपने सॉल्यूशन बनाया था, आ, water sample from the road side, उसके अंदर आप मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर बाद आप कलर नोट कर लेंगे तो सेम ही हमारे पास PH आएंगी, जैसे कि हमारे पास रोड साइड की सेवन, ह्यूमस रिच सॉइल होती है यानी गार्डन सॉइल सिक्स और river side eight. So I hope आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम यहाँ पर PH फाइंड कर सकते हैं किसी भी सॉल्यूशन की, सॉइल, सॉइल के सॉल्यूशन की। ओके, सो ये था आपका सॉइल से रिलेटेड PH. अब बात करते हैं सेकंड प्रैक्टिकल जो सॉइल से रिलेट करता है, वो है आपका to study moisture content of soil. किस तरीके से हम मॉइस्चर कंटेंट यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं, तो एक ओवरव्यू अगर मैं आपको दूं तो काफ़ी इजी ओवरव्यू है। पहले तो आप यहाँ पर, अ, मटेरियल्स रिक्वायर्ड देख लेंगे कि क्या-क्या सामान आपको चाहिए। So garden soil, road side and wire gauge, weighing machine आपके पास होनी चाहिए, बर्नर होना चाहिए, क्रूसिबल होनी चाहिए। उसके साथ साथ कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं आपके जो ग्लास वेयर्स में आते हैं आपके, आ, जैसे कि स्कैल्पल होता है आपका, ठीक है, आ, जिससे चला सकते हैं आप उसको। तो हमें करना क्या है, तो मैं इजी तरीका आपको बताता हूँ, कुछ नहीं करना है। सॉइल ले लिया आपने दो या तीन जगह से, ठीक है। सो पहले तो हम क्रूसिबल का वेट करेंगे, फिर उसके अंदर सॉइल डाल देंगे। लगभग तीनों जितने भी सॉइल हैं सभी का सेम अमाउंट में ही हमें वेट लेना है। अगर फिफ्टी ग्राम हमने इस रोड सॉइल ली है तो बाकी तीनों भी, तीनों की तीनों फिफ्टी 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 ही होनी चाहिए। क्रूसिबल में हम डाल, क्रूसिबल का वेट ज़ीरो करने के बाद हमें वेट करना है, याद रखें पहले क्रूसिबल का वेट ज़ीरो कर देना है, ठीक है। और उसके बाद फिर हमें, अ, मिट-, अ, मिट्टी सॉइल उसमें डाल देनी है, उसका वेट कर लेना है। तो फिफ्टी ग्राम हमने लिया है, ऐसे तीनों फिफ्टी ले लिए हैं। फिर उसके बाद क्या करना है आपको, वो जो स-, हमने सॉइल लिए हैं तीनों की तीनों को बर्नर से, बर्नर की हेल्प से आपको उसको वायर गोज रख के उसके ऊपर हम क्रूसिबल रख दें, उसको गर्म करते रहना, यानी कि उसका मॉइस्चर को भगाना है। सो फिर दोबारा जब वो आपको लगे कि ये ड्राई हो, ड्राई हो चुका है तो उसके बाद आपको क्या करना है, तीनों का वेट करना है। तो आपके पास यहाँ पर वेरिएशंस आएंगे, इनिशियल वेट और फाइनल वेट जो होता है उसके अंदर वेरिएशंस आएंगे, तो उससे आप फाइंड कर सकते हैं किसके अंदर मॉइस्चर ज़्यादा थी। तो, अ, ग-, गार्डन सॉइल जो होती है उसके अंदर ज़्यादा मॉइस्चर आती है। सो लेकिन यहाँ पर हम, अ, देख लेते हैं किस तरीके से हमने ये चीज़ किया है। Take watch glass containing garden soil and put into the crucible, ये मैंने बता दिया है। सो ओवरऑल यही है, आपको ज़्यादा डीपली इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। क्रूसिबल के अंदर रखेंगे, क्रूसिबल का वेट ज़ीरो कर देंगे, वेट कर लेंगे फिफ्टी जो भी अपने ग्राम्स की जितनी भी मिट्टी आपने ली है। ठीक, crucible place in the burner, burner में रखना है, उसको ड्राई करते रहना है, सुखाना है। और weigh the crucible again to record the weight of the dry soil, वही क्रूसिबल ज़ीरो करेंगे, फिर उसका वेट लेंगे तो आपके पास इनिशियल एंड फाइनल वेट आपके पास आ जाएगा। तो अब चलते हैं सीधा यहाँ पर ऑब्जर्वेशंस। ऑब्जर्वेशन में हमें क्या देखने को मिलेगा यहाँ पर कि ऑब्जर्वेशन में क्या है कि garden soil has high higher difference between initial and final weight. जी हाँ, गार्डन सॉइल के अंदर ज़्यादा वाटर कंटेंट थी, ज़्यादा था, इसलिए वो मॉइस्चराइज हो गया, इवेपोरेट हो गया, उड़ गया है, तो बाद में इनिशियल और फाइनल वेट में ज़्यादा डिफरेंसेस आएँगे कंपेयर टू अदर जो सॉइल थी हमारे पास, ठीक है। तो गार्डन सॉइल के अंदर ज़्यादा मॉइस्चर होता है। सो यहाँ पर ये प्रूफ हो गया। थर्ड प्रैक्टिकल आता है हमारा WATER HOLDING CAPACITY OF SOIL, कि कौन सी जो सॉइल है जो ज़्यादा देर तक ज़्यादा वाटर को होल्ड कर सकती है। होल्ड का मतलब कि अपने अंदर रख सकती है, कि मान लीजिए आपने तीन सॉइल ली है, उनके अंदर मिक्स किया है वाटर इक्वल अमाउंट में, तो कौन सी मिट्टी ज़्यादा देर तक अपने पास रखेगी और कौन सी ऐसी सॉइल है जिसमें पानी डालते ही और वो धीरे धीरे एकदम नीचे परकोलेट कर जाएगा और नीचे निकल जाएगा। ओके, सो यहाँ पर हमें यही फाइंड करना है कि कौन सी मिट्टी ऐसी है जो ज़्यादा देर तक वाटर को होल्ड कर सकती है। सो ये इंस्ट्रूमेंट हमें <clears throat> इंस्ट्रूमेंट है हमारे पास, इंस्ट्रूमेंट आपको दिख रहे हैं कि कौन-कौन से हैं। सॉइल सैंपल है, टीन बॉक्स है, परफोरेटेड बॉटम है उसका, ओके। और मतलब यहाँ पर ज़रूरी है कि आपको यही लेना है, आपके पास कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स हो सकते हैं, वो हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ईजिली तरीका है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, अ, उसी की हम बात करने वाले हैं। पेस्टर, मोर्टल एंड पेसल हमारे पास होना चाहिए, जिसको मूसला बोलते हैं और ये बोलते हैं। एंड फिल्टर पेपर है, पेट्री डिश है हमारे पास, ग्लास रोड होनी चाहिए हमारे पास, स्मॉल ग्लास रोड्स होनी चाहिए और वेइंग मशीन हमारे पास होनी चाहिए और डिफरेंट डिफरेंट सैम्पल्स आपके पास होने चाहिए। ओके, सो हमें करना क्या है, प्रोसीजर यहाँ पर बात करें प्रोसीजर की। सो प्रोसीजर में हमारा है क्या कि take watch glass containing garden soil and put into the mortar. यही वही कि अगर हो सकता है आप मिट्टी ऐसी जगह लाएँ जहाँ पर थोड़ा थोड़ा वो मोटी हों उसके पार्टिकल्स, तो उसको हमें छेद पीट के उसको बारीक कर लेना है, पाउडर जैसे फॉर्म में कर लेना है सॉइल को। फिर उसके बाद हमारा ठीक है filter paper and place in the bottom of the tin box. जो टीन बॉक्स आपने लिया था उसके अंदर हम उसको रख लेंगे। मतलब उसमें टीन बॉक्स क्या है, आप कुछ भी ले सकती हैं, आप बीकर ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। आपको क्या करना है, फिल्टर पेपर लगा के उस पर मिट्टी को फिल कर देना है बीकर के अंदर, ठीक है। और आपको उस पैसल, जो पैसल है आपके पास मूसला से उसको थोड़ा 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 दबाना है, प्रेशराइज करना है, ताकि आपकी जो मिट्टी होगी उसकी जो, अ, सतह है, उसकी जो साइज होगा, वो जो सरफेस होगी वो इवनली हो जाए। ऐसा नहीं है कि आपने मिट्टी तो डाल दी है लेकिन उसको प्रेशराइज नहीं किया, तो उससे क्या होगा, उसके बीच बीच में स्पेसेस बन जाएँगे, हैं, है ना। तो हमें क्या करना है, उसको इवनली सरफेस उसकी बना देनी है। तो हमें क्या करना है, transfer the fine powder soil come into the box, tin box में डाल देंगे फाइन पाउडर जो बनाया हमने सॉइल का। फिर हमें क्या कर लेना है, यहाँ पे tap glass rod and tap the box gently surface, वही कि हमें ग्लास रोड की हेल्प से टैप करते रहना उस बॉक्स के अंदर मिट्टी को, ताकि जो कॉम्पैक्टली फॉर्म उनकी बन जाए, एक अच्छी टाइटली फॉर्म उनकी बन जाए सॉइल की। Okay, forms a uniform layer on the top, एक यूनिफॉर्म लेयर वहाँ पर बन जाएगी, ठीक है। जब उसको प्रेशराइज करेंगे तो आपको पता है मिट्टी दबती चली जाएगी, सो यूनिफॉर्म लेयर आपकी बन जाएगी। फिर हमें क्या करना है, weigh the tin box along with the soil sample note its weight, वही वेट कर लेना है हमें, जैसा हम करते हैं ज़ीरो करके। ओके, फिर हमें क्या करना है, टेयर तो हमने कर लिया वेट उसका, तो take a petri dish with filled water, जिसके अंदर पानी था वो लेंगे। हमें करना है कि take two small glass rod and place them parallel to and at small distance from each other. Place the soil filled tin on the two glass rod in such a manner that is bottom is contact with the water. देखिए यहाँ पर हो सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाएं, तो हम इससे भी इजी तरीका हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, इसको करने से अच्छा है कि हम, क्योंकि हमें कैपेसिटी निकालनी है तो हमें सिर्फ इतना करना है, तीन हमने, अ, अ, जो हमने इस मेजरिंग सिलेंडर ले लिए हैं, तीन मेजरिंग सिलेंडर हमने ले लिए हैं। मान लीजिए एक मेजरिंग सिलेंडर है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, तीन मेजरिंग सिलेंडर लेंगे, पा-, अ, फनल लेंगे, तीनों में फनल होगी हमारे पास, ठीक है। फिल्टर पेपर लगाएंगे तीनों में, यहाँ पर फिल्टर पेपर हमने लगाया है। सॉइल लेंगे, मान लीजिए फिफ्टी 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 ग्राम हमने लिए, सॉइल फिफ्टी ग्राम इसमें, फिफ्टी ग्राम इसमें, फिफ्टी ग्राम इसमें हमने डाल दिया है। अब हमें वाटर लेना है, याद रखिए मेजरिंग सिलेंडर पे मेजरिंग होती है लिखी हुई एम एल्स में कि one M L, two M L, thirty M L, ten, ऐसे फिफ्टी एम एल तक वहाँ पर मेजरिंग होती है। सो हमें क्या करना है, पानी लेना है इक्वल अमाउंट में। मान लीजिए हमने ट्वेंटी एम एल वाटर लिया या फिफ्टी एम एल वाटर लिया, तो फिफ्टी एम एल ही इसमें डालेंगे, फिफ्टी एम एल ही इसमें, फिफ्टी एम एल ही इसमें, ठीक है। और ऐसे नहीं कि ऊपर से एकदम डाल दिया आपने, धीरे धीरे आपको डालना है। ओके, सो आपको वाटर इसमें सारा डाल देना है फिफ्टी एम एल, और ऐसा नहीं कि पहले इसमें डालने हैं बाद में इसमें, नहीं, तीनों को पहले थोड़ा इसमें डाल दिया, फिर इसमें, फिर इसमें, तीनों हम ट्यूब में, अ, इसमें डालते रहेंगे फनल में। और अब क्या करना है, हमें एक इक्वल टाइम देना है, जैसे मान लीजिए पाँच मिनट या दस मिनट, और इसको हमें टाइम देने के बाद हमें देखना है कि किसके अंदर वाटर ज़्यादा परकुलेट कर गया है, अंदर की साइड वाटर किसके अंदर सबसे ज़्यादा आया। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि जिसके पानी जिसका ऊपर ज़्यादा रह गया है, इसका मतलब उसकी WATER HOLDING CAPACITY ज़्यादा है, जिसका पानी नीचे ज़्यादा आया है पानी वाटर, तो उसका मतलब उसकी WATER HOLDING CAPACITY उसकी कम होगी। सो इससे हम WATER HOLDING CAPACITY निकाल सकते हैं ईजिली। तो अब हम चलते हैं सीधा ऑब्जर्वेशंस। तो ऑब्जर्वेशन में हमारा क्या आएगा कि जो, अ, record all the values in the table, calculate the percentage of WATER HOLDING CAPACITY garden soil. Okay, so हमें कुछ नहीं करना है, हमें प-, हमें पता है कि यहाँ पर गार्डन सॉइल जो होगी उसकी, अ, WATER HOLDING CAPACITY सबसे ज़्यादा आएगी। यहाँ पर मान लीजिए हमने गार्डन सॉइल लिया था और रिवर साइड सॉइल लिया था, ठीक है, तो यहाँ पर हमारी गार्डन सॉइल की WATER HOLDING CAPACITY ज़्यादा होगी compare to, uh, other soil. Okay, so यहाँ पर हम एक ऑब्जर्वेशन टेबल भी हम यहाँ पर बना सकते हैं, जो कि आप, अ, परसेंटेज निकाल सकते हैं कि सबसे पहले आपने इनिशियल वेट कितना लिया सॉइल का, फिर ऐसे ही आपने इनिशियल वेट के बाद वाटर कितना लिया था जो उसमें अंदर डाला है, और उससे हमें पता चल जाए कि कितना वाटर हमारा, अ, नीचे परकुलेट कर गया है और तीनों ही सॉइल में कितना कितना वाटर का परकुलेट करके गया है। तो हमें इससे आइडिया हो जाता है कि जिसका पानी सबसे ज़्यादा नीचे होगा वो सबसे ज़्यादा सब उसकी WATER HOLDING CAPACITY सबसे कम होगी, जिसका वाटर सबसे कम होगा मेजरिंग सिलेंडर के अंदर उसकी WATER HOLDING CAPACITY सबसे ज़्यादा होगी। सो ये भी हमारा प्रैक्टिकल ईजिली हो जाएगा।
एंड द लास्ट प्रैक्टिकल वो, वो है आपका to study the TEXTURE of soil. TEXTURE of the soil हमें यहाँ पर निकालना है। मा-, आपने सुना होगा क्ले, आपने सुना है सैंडी एंड सिल्ट। तो क्ले के पार्टिकल सबसे छोटे साइज के होते हैं, फिर थोड़े उससे बड़े होते हैं सिल्ट के पार्टिकल्स, एंड उससे बड़े पार्टिकल होते हैं सैंड के, जो कि आपकी पूरी टेबल एक बनी होती है, उसमें लिखा होता है किसके साइज कितने हमारे दिए गए होते हैं। तो यहाँ पर हमें 50 ग्राम सोइल सैंपल चाहिए, ठीक है। हमने यहाँ पर एक सोइल सैंपल, हम, अ, गार्डन सोइल ले आए हैं, कहीं से भी हम एक सोइल ले आए हैं, यहाँ पर सोइल लेकर आनी है। फिर एक बीकर हमारे पास होना चाहिए, मेजरिंग सिलेंडर हमारे पास होना चाहिए। सो हमें क्या करना है, यहाँ पर भी हमारे एक दो तरीके से इस प्रैक्टिकल को हम मेथड कहीं सारे हो सकते हैं, कैसे भी हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास एक मेथड तो होता है, हमारे पास सीव्स होती हैं, छलनी होती है, जिनके साइज़ डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, ठीक है। सबसे सब छोटे साइज़ वाले, उससे थोड़े बड़े साइज़ वाली सीव होती हैं और उससे बड़ी वाली साइज़ होती हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या होता है, हमारे पास सीव्स होती हैं, तो उसमें हम जब मिट्टी डालते हैं उसको छानते रहते हैं। देखिए थोड़ा सूखी हुई मिट्टी होनी चाहिए क्योंकि छनेगी तभी वो। तो हम जैसे ही हम ऊपर से डालेंगे तो छलनी वो इस तरीके से होती है कि मान लीजिए कि सबसे छोटी साइज वाली छलनी है ये, सबसे बड़ी साइज वाली छलनी, फिर उससे छोटी साइज वाली छलनी, फिर उसके नीचे ही रखेंगे हम सबसे छोटी साइज़ वाली छलनी, और ये होगा यहाँ पर कंटेनर जिसके अंदर मिट्टी आके गिरती रहेगी। तो अब यहाँ पर मिट्टी डालेंगे, ठीक है, यहाँ पर मिट्टी जैसे हम डालेंगे तो वो मिट्टी, अ, छनती हुई जो छोटे पार्टिकल होंगे वो तो निकल जाएंगे, इससे बड़े पार्टिकल देखो सबसे बड़े पार्टिकल सबसे ऊपर रहेंगे, सबसे छोटे पार्टिकल सबसे नीचे जाएंगे, आपको पता है, ठीक है। तो फिर कुछ इसमें भी रुकेंगे, कुछ इसके अंदर भी आके रुकेंगे, ठीक है। तो हमें इससे ये आइडिया लग जाएगा कि सबसे बड़े पार्टिकल सबसे छोटे पार्टिकल, तो सबसे बड़े किसके थे, सैंडी सॉइल ऊपर रह जाएंगे, लेकिन अगर उससे छोटे की बात करें तो इसमें रह जाएंगे जिसको हम सिल्ट बोलते हैं, और सबसे छोटे पार्टिकल हम इसमें रह जाएंगे जिसको हम बोलते हैं क्ले। ओके, सो क्ले के पार्टिकल सबसे छोटे होंगे जिसको हम, अ, zero point zero zero two M M में हम बात करते हैं, इस-, उससे छोटे साइज वाले होते हैं, ठीक है। जबकि, अ, इससे zero point zero zero two से लेकर और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव से तक के जो साइज होते हैं वो सिल्ट में आते हैं, और उससे बड़े जो साइज हैं वो आपके सैंड वाले सॉइल में आते हैं। तो एक तरीका तो ये है, छलनी की हेल्प से आप ये काम कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि हमारे पास मेजरिंग सिलेंडर होता है। सो हम सोइल को बीकर के अंदर वाटर है इसमें मिक्स कर लेंगे, इक्वल अमाउंट में, मान लीजिए हंड्रेड एम एल वाटर लिया, फिफ्टी ग्राम हमने सोइल लिया, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद मेजरिंग सिलेंडर में हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है। तो और इसको अनडिस्टर्ब कर देंगे थर्टी मिनट के लिए, कम से कम थर्टी मिनट के लिए हम इसको अनडिस्टर्ब कर देंगे, छुएंगे नहीं इसको डालने के बाद। तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर हमें एक, अ, यहाँ पर हमें एक लेयर्स मिल जाएंगी। जैसे आपने सुना होगा आ, हमारी प्रोफाइल होती है, सोइल प्रोफाइल एक बन जाती है, horizon A B C D ऐसे करके हॉरिजॉन बन जाते हैं। तो ऐसे ही इसमें भी हॉरिजॉन एक लेयर बनती चली जाएगी यहाँ पे। तो उससे हमें आइडिया हो जाता है कि सबसे छोटे पार्टिकल्स कहाँ पर हैं, सबसे बड़े पार्टिकल्स कहाँ पर हैं, उससे हमें साइड्स के बेस पर हम यहाँ पर कर लेते हैं। तो आइए, I hope कि आपको ये तो समझ में आ गया कि हम इस तरीके से हम कर सकते हैं।
सो, यहाँ पर क्या तरीका है, यहाँ पर देखो वही है मिक्सिंग सिलेंडर वाला जो मैंने आपको बताया है कि मिक्सिंग सिलेंडर में हम, अ, मिट्टी को मिक्स करके उसके डालेंगे, फिर कुछ सेटल कर देंगे, छोड़ देंगे समय के लिए, ठीक है। फिर हमारे पास ऑब्जर्वेशन में क्या आएगा, तो वहाँ पर थिकनेस दिखाई देंगी सॉइल की डिफरेंट डिफरेंट। तो क्ले पार्टिकल की जो थिकनेस है लगभग 21% मिलेगी देखने को आपके, और अगर हम सिल्ट की बात करें 18%, और अगर हम बात करें सैंडी सॉइल की तो वो होंगे 61% के लगभग उनका जो थिकनेस है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी। देखो ये तो हमें पता चल गया कि ये हमें लेयर मिल गई है, ठीक है, तो हमें TEXTURE का पता चल जाता है। एक मैंने सीव के हेल्प से बताया वो अलग है, और एक ये दूसरा मेथड है ये अलग है, और एक सबसे इजी मेथड है जिसमें आप सिर्फ टच करेंगे, मिट्टी को लेंगे और उसको टच करेंगे, ठीक है। ऐसे ही फिर आप स-, मान लीजिए गार्डन सॉइल लाए उसको टच करके देख लीजिए, रिवर साइड से लेकर उसको टच टच करके देख लीजिए, तो आपको पार्टिकल से सेम सेम तीनों में सिमिलैरिटीज़ कुछ ना कुछ मिलती चली जाएंगी, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ये सैंडी वाले होंगे, ये सबसे बारीक दिख रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा पाउडर की फॉर्म में मिलेंगे आपको, अ, बहुत ही सॉफ्ट होंगे तो वो आपको पता है क्ले के होंगे, और उन दोनों के बीच में जो होता है वो आपके सिल्ट के होते हैं। तो ये तो ईजी है, काफ़ी आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं बात करूँ, यहाँ पर एक टर्म निकल कर आती है जो कि आपको शायद ना पता हो, यहाँ पर लिखी है कि टेक्सचरल ट्रायंगल। देखो यहाँ पर ये जो परसेंटेज हमारे तीनों निकल कर आई थी, तो इसी की हेल्प से हम ये पता लगा सकते हैं कि उस सॉइल का कैसा टाइप होगा, वो किस टाइप की सॉइल होगी। आपने सुना होगा कि लोमी सॉइल, आपने सुना होगा सैंडी लोमी सॉइल, आपने सुना होगा सैंडी, अ, अ, सिल्ट लोमी सॉइल, आपने सुना होगा क्ले लोमी सॉइल। तो इस टाइप की सॉइल होती है। सबसे बेस्ट जो होती है हमारी clay soil, clay loamy soil होती है, जो उसमें अच्छे से प्लांट ग्रो करती है, क्ले लोमी, ठीक है। तो ये हम कैसे पता लगाते हैं, अब देख लीजिए 21% यहाँ पर हमारा क्या था, क्ले के पार्टिकल्स, 18% हमारे क्या थे, सिल्ट के पार्टिकल, लेकिन सबसे ज़्यादा किसके निकले, 61% किसके निकले, हमारे सैंडी के। तो इसका मतलब ये तो है कि ये सैंडी सॉइल है, तो सैंडी सॉइल हम इसको बोलेंगे क्योंकि सैंड का पोर्शन इसमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज में देखने को मिला। लेकिन अगर ऐसा होता कि मान लीजिए 50% ये और twenty five, twenty five percent ये, तो ऐसे केस में हम इसको सैंडी तो नहीं बोलेंगे, तो सैंडी जैसी लोमी हो जाएगी, क्योंकि इक्वल अमाउंट में तो ये दोनों मिलेंगे और ये अकेली इतनी है, तो हम बोल देंगे इसको सैंडी लोमी। इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सॉइल सैम्पल्स आप जानते हैं, आप सुनते हैं कि कौन-कौन सी टाइप की सॉइल होती है। सो, यहाँ पर क्या है, जो टेक्सचरल ट्रायंगल है, TEXTURE का मतलब सॉइल के TEXTURE के बेस पर हम एक ट्रायंगल बनाएंगे, तो वो कैसा होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। अ, मान लीजिए, अ, ये एक ट्रायंगल है, सो इसकी तीन साइड है आपको पता है, तो हर एक साइड को 0 से लेकर हम 100 तक लेबल करते हैं, 100 तक। ये जो साइड है इसकी 100 तक लेबलिंग कर देंगे इसकी हम, ठीक है। ऐसे ये साइड है इसको भी 100 कर देंगे, और ये जो साइड है, सॉरी और जो तीसरी साइड है ये वाली, इसको भी हंड्रेड तक हम लेबल कर देंगे। अब देखो तीनों साइड के लिए, क्योंकि हमने तीन ही सॉइल ली हैं, इस तीन ही सॉइल टाइप के पार्टिकल्स होते हैं, क्ले के होते हैं, सैंडी के एंड सिल्ट के। तो एक को इसको हम मान लेंगे क्ले, इसको हम मान लेंगे सिल्ट और इसको हम मान लेंगे सैंडी, ठीक है। सैंडी सॉइल ये वाली हमारी। तो ज़ीरो से हंड्रेड ये भी है, ज़ीरो से हंड्रेड ये भी है और ज़ीरो से हंड्रेड ये भी है। तीनों को ज़ीरो से हंड्रेड के हमने मैपिंग दे दी है, ज़ीरो, टेन, ट्वेंटी, थर्टी ऐसे करके हमने हंड्रेड तक बोल दिया है। अब हमारा देखो परसेंटेज जो आई थी वो क्या थी, ट्वेंटी वन परसेंट क्ले। तो अगर मैं ऐसे ट्रायंगल बनाऊँ, क्ले की परसेंटेज ट्वेंटी थी, ट्वेंटी वन, तो हमें पता है ज़ीरो से हंड्रेड यहाँ ज़ीरो से लेकर हंड्रेड थी क्ले। तो आपको पता है कि यहाँ टेन आएगा, यहाँ ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी ऐसे करके, तो ट्वेंटी कहाँ पर आया है हमारा, यहाँ पर ट्वेंटी आया है, इस लाइन पर ट्वेंटी है। तो हम ट्वेंटी के लिए एक सीधी पैरेलल टू सैंडी सॉइल, ये देखो सैंडी सॉइल के लिए ली थी हमने लाइन, ये सिल्ट के लिए ली थी और ये क्ले के लिए ली थी। तो हम ये जो ट्वेंटी वन परसेंट हमारे क्ले के पार्टिकल्स हैं, ट्वेंटी वन परसेंट यहाँ पर है, तो बिल्कुल पैरेलल टू सैंडी सॉइल, ये सैंडी सॉइल की लाइन है, तो इसके पैरेलल एक लाइन खींचते चले जाएंगे ऐसे सीधी, पैरेलल होगी, याद रखना आप, ठीक है। फिर दूसरी हमारे सिल्ट की कितनी परसेंटेज है, एटीन परसेंट। तो सिल्ट तो हमने इधर की साइड लिया है, इधर हमने क्ले क्ले लिया है और इधर हमारा सैंडी है। तो हमने सिल्ट के पार्टिकल्स कितने हैं, एटीन परसेंट। तो ज़ीरो से लेकर और एटीन परसेंट यानी यहाँ हंड्रेड तक यहाँ था, तो ज़ीरो से लेकर एटीन परसेंट, सॉरी एटीन परसेंट हमारे सिल्ट है। तो हमारा मान लीजिए अगर हमारे यहाँ ट्वेंटी यहाँ तक है तो ट्वेंटी से पहले थोड़ा सा एटीन यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसकी एक पैरेलल लाइन यहाँ पर खींच देनी है ऐसे, ठीक। इसको अगर हम अपने स्लाइड को टेढ़ा कर लेंगे तो हमें ये जो लाइन है इसकी जस्ट पैरेलल लाइन खींचनी होती है। तो ये जो लाइन है हमारा 18 यहाँ पर है, तो हम ये किसके पैरेलल आएगी, क्ले पार्टिकल, क्योंकि ये वाली तो क्ले थी, तो ये जो सिल्ट वाली लेयर है ये पैरेलल आ जाएगी क्ले के, ठीक है। फिर अगर हम बात करें लास्ट वाली, तो हमारी 61 परसेंट कौन है, सैंडी सॉइल। तो 61 कैसे करेंगे हमारा, अगर यहाँ अगर ज़ीरो से लेकर हंड्रेड इधर की तरफ लिखा है तो 60 लगभग यहाँ आएगी, तो हम ऐसे एक लाइन खींच देंगे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से हम इसको खींच देंगे। सो ये हमारी एक लाइन पैरेलल बन जाएगी, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, हमारे पास एक पॉइंट ऐसा आया होगा, अगर मान लीजिए आपने ज़ीरो से लेकर हंड्रेड इधर लिया है तो हमारा सिक्सटी वन परसेंट यहाँ आ जाएगा लगभग, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक सीधी लाइन सैंडी की बिल्कुल सीधी लाइन एक ऐसे हम यहाँ पर निकाल देंगे, ठीक है। तो हमारे पास एक पॉइंट आएगा जिसको हम दूसरे कलर से देख सकते हैं। जो दूसरा कलर है, आ, ये जो एक पॉइंट है इंटरसेक्ट पॉइंट, वैसे हो सकता है कि इंटरसेक्ट पॉइंट एक ही जगह तीनों का बन जाए, लेकिन हो सकता है लेकिन दो का तो एक जगह ज़रूर बनेगा। तो ये जो इंटरसेक्ट पॉइंट बना है हमारा ये वाला, ये तो ये जो इंटरसेक्ट पॉइंट बीच में आ गया है हमारा, इससे हमें ये आइडिया हो जाता है कि जहाँ पर इंटरसेक्ट करते हैं तो इससे ये पता चलता है कि किस टाइप की हमारी सॉइल आई होगी। तो ये हमारी सॉइल जो आई है वो सैंडी लोमी टाइप की सॉइल आई है, सैंडी लोमी, ठीक है, क्योंकि सिक्सटी वन परसेंट तो सैंडी है तो इसका टाइप हमें पता चल जाता है।
मैं यहाँ पर एक इमेज यहाँ पर लगा दूंगा, इमेज यहाँ पर लगा रहा हूँ ट्रायंगल की, जिसके हम बेस पे पता लगा लेते हैं कि कैसी वो किस टाइप की सॉइल होती है। तो आई होप कि आपको पता चल गया कि हर एक सॉइल के अंदर क्ले, सिल्ट, सैंड के पार्टिकल्स होते ही हैं, तो आप इजीली पता कर सकते हैं। तो आई होप कि आपने ये चारों प्रैक्टिकल ईजिली समझ लिए होंगे और इसी तरीके से आपको अपने बोर्ड प्रैक्टिकल में करना है और काफ़ी ईजी है। प्रोसीजर आप पे डिपेंड करता है, आपका एग्जामिनर लिखवाएंगे या नहीं लिखवाएंगे। वैसे ज़्यादातर नहीं लिखते हैं प्रोसीजर प्रैक्टिकल में। मेनली आपका जो रिक्वायरमेंट्स एम होता है, एम आपको लिखना है, रिक्वायरमेंट्स आपको लिखने हैं। इवन आप प्रिंसिपल आप वहाँ पर लिख सकते हैं, एम, प्रिंसिपल, रिक्वायरमेंट यानी मटेरियल्स क्या क्या रिक्वायर है, उसके साथ फिर आपका ऑब्जर्वेशन, कैलकुलेशंस, अगर आपकी कैलकुलेशन, वैसे कैलकुलेशन आप बना सकते हैं अपने आप ही कैलकुलेशंस, उसके बाद ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन के बाद आपका रिजल्ट आ जाता है और रिजल्ट के बाद आपका लास्ट में प्रिकॉशंस आपके लिखी जाती हैं। तो प्रोसीजर को हम भूल जाते हैं, नहीं लिखते हैं, क्योंकि हमें पता है कि किस तरीके से हमने किया है, तभी तो हमारा ऑब्जर्वेशन आएगा। अगर हमें प्रोसीजर आता है तभी तो हम कैलकुलेशंस कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं वाटर से रिलेटेड जो प्रैक्टिकल्स हैं, ऐसे हम पूरे प्रैक्टिकल्स यहाँ पर कर लेंगे। So all the very best for your board exam as well as your theory exam. Thank you so much.